हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में दोस्तों हम आपको एल्यूमिनियम वाला 50 अंडों का टर्नर बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले टर्नर के बारे में बहुत सारी वीडियो आपने हमारे चैनल पे देखी हुई होगी, लेकिन ये थोड़ी एडवांस टर्नर है दोस्तों, जिसका वेट एकदम कम है। साथ ही दोस्तों ये मूविंग में भी बहुत ईजी होती है। आप देख सकते हो इसका जो छोटा छोटा व्हील होता है दोस्तों, वो बेरिंग वाला व्हील होता है, इसलिए ये मूविंग में आसानी होती है। साथ ही दोस्तों ये एल्यूमिनियम और स्टील इसके मिक्सचर से ये टर्नर बना हुआ है दोस्तों, करके इसका जो वेट है वो बहुत ही कम है। भले जो जाली है दोस्तों वो लोहे की यूज की है, बट फिर भी इसका जो वेट है वो बहुत कम है दोस्तों। और ये मूविंग में एकदम इजी है। मूविंग में इजी होने के कारण दोस्तों इसका ये जो मोटर होता है ये जल्दी खराब नहीं होता है दोस्तों, सालों साल चलता है। तो पहले मैं आपको इसको नॉर्मल ऑन करके बता दूं विदाउट अंडे रखते हुए। देखिए दोस्तों टर्नर इजीली घूम रहा है। जी हाँ दोस्तों, टर्नर पूरी तरह से वर्क कर रहा है दोस्तों। आप इसके अंदर अंडे रखकर इसे घुमा सकते हो। तो वैसे देखा जाए दोस्तों तो ये जो जाली है और ये जो टर्नर है ये आपके कोई भी इनक्यूबेटर के अंदर आसानी से फिट हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इसकी जो लंबाई है दोस्तों ये 22 इंच है और इसकी चौड़ाई जो है दोस्तों वो 14 इंच है। इसको कोई भी इनक्यूबेटर के अंदर आप इजीली रख सकते हो। आपको सिर्फ कोई भी प्लास्टिक के ट्रे चाहिए दोस्तों, ऐसे ये दो ट्रे के ऊपर दोस्तों इजीली आराम से आ जाता है। आप कोई भी इनक्यूबेटर के अंदर इसे रख सकते हो। इस ट्रे में आप ह्यूमिडिटी बनाने के लिए पानी रखो, उसके ऊपर टर्नर रखो और उसके ऊपर अंडे रखो दोस्तों। फिलहाल मैं अंडे रख के भी आपको ऑन करके बताऊंगा, लेकिन अगर आपको 100 अंडों की कैपेसिटी करना है दोस्तों तो आप दो ट्रे भी एक के ऊपर एक रख सकते हो। अगर मान लो आपको 50 का नहीं 100 अंडों का टर्नर रखना है दोस्तों, तो आप ये फर्स्ट वाला, इसे हम फर्स्ट वाला टर्नर कहते हैं, ये रख सकते हो। उसके ऊपर दोस्तों दूसरा टर्नर इजीली बैठ जाता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे दूसरा टर्नर रखने के लिए स्टैंड दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, ये यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। इसके ऊपर दोस्तों ये दूसरा जो टर्नर है वो इजीली बैठ जाता है। 50 अंडे आपके नीचे के नीचे के टर्नर पे आएंगे दोस्तों और 50 अंडे ऊपर के टर्नर पे आएंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, और टर्नर को ऑपरेट करना बहुत इजी है दोस्तों। आप 18 दिन तक अंडे टर्नर में रख सकते हो और 18 दिन के बाद नीचे ये जाली पे रख सकते हो। तो ये एकदम मूवेबल है दोस्तों, ये इजीली निकल जाती है, आप देख सकते हो।
इसका ये जो ऊपर का जो टर्नर है दोस्तों इजीली हट जाता है, आप देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ये पूरी तरह इजीली निकल गया। अठारह दिन के बाद आप इस जाली पर अंडों को रख के उनकी हैचिंग प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हो।
आप देख सकते हो दोस्तों, दोनों टर्नर वर्क कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए, ये भी घूम रहा है और ये भी घूम रहा है। मैंने बोला दोस्तों, बेरिंग होने के कारण ये इजीली मूव करते हैं। तो इसके अंदर अंडे रखकर भी मैं आपको इसे रोटेट करके बताऊंगा, साथ में इसका प्राइस भी आपको बताऊंगा दोस्तों। और इसे ऑटोमेटिकली इस टर्नर को भी पूरी तरह से टाइम टू टाइम रोटेट करने के लिए ऑटोमेटिक कैसे किया जाता है ये भी आपको वीडियो में अंत में बताऊंगा। इसीलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना, स्किप मत कीजिएगा।
ये देखिए दोस्तों, हमने टर्नर में अंडे रख दिए हैं। अभी फ़िलहाल हमारे पास अंडे कुछ कम थे करके मैंने पूरे पचास नहीं रखा दोस्तों, पैंतालीस ही अंडे रखा है। अंडे की जो साइज़ होती है दोस्तों वो डिपेंड करते हैं कि टर्नर के अंदर अंडे कितने बैठेंगे। कोई लाइन में छः बैठे तो कोई लाइन में पाँच ही बैठे हैं दोस्तों। अभी फ़िलहाल मैं इसे ऑन करके बता दूं, ये डायरेक्ट 220 वोल्ट पे मोटर चलती है दोस्तों, आप देख सकते हो टर्नर ऑन हो गया है। जी हाँ दोस्तों, अभी टर्नर को अगर ऑन कर देंगे तो ये 24 घंटे दोस्तों अंडों को रोटेट करता रहेगा। जी हाँ, ये रुकेगा नहीं। अपने को तो सिर्फ हर दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद एक मिनट के लिए अंडे घुमाने होते हैं। तो अगर इस टर्नर को ऐसे कोई Timer के साथ ज्वाइन करते हैं दोस्तों, तो ये Timer अंडों को हर दो घंटे बाद एक मिनट के लिए रोटेट करता है दोस्तों। और जब अंडे रोटेट होते हैं उस समय दोस्तों इसके अंदर एक बजर दिया है, वो भी बजता है ताकि हमें पता भी चलता है कि अंडे रोटेट हो रहे हैं। अगर आपको भी ये टर्निंग ट्रे खरीदना है तो दोस्तों Timer के साथ ये पूरा कंप्लीट सेट आएगा दोस्तों तीन हज़ार रुपये में ऑल इंडिया होम डिलीवरी। और अगर सिर्फ आपको Timer नहीं चाहिए, सिर्फ टर्नर चाहिए तो दो हज़ार दो सौ रुपये में आपका होम डिलीवरी हो जाएगा ऑल इंडिया कहीं भी।
अगर आपको अपने बॉक्स के साइज़ अनुसार टर्नर बना के चाहिए तो वो भी आपको हमारे पास से मिल जाएगा। साथ ही अगर आप टर्नर ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हो तो उसका प्राइस थोड़ा और भी कम हो जाएगा। अगर आपको टर्नर परचेस करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पर सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक हमें कभी भी कॉल कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखना कि हमारे पास cash on delivery option available नहीं है करके हम पेमेंट पहले बैंक अकाउंट में लेंगे, उसके बाद आपका होम डिलीवरी करवाया जाएगा कुरियर से। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।